Good morning children, take out your Hindi book. Today we are going to do lesson number six which is Pakshiyon ke ghar. इस पाठ के मुख्य उद्देश्य क्या है? घर का महत्व और स्वतंत्र उड़ान। हमें मतलब घर का क्या महत्व होता है, कोई भी जीव हो, कोई भी जानवर हो, इंसान हो, सबके लिए घर का महत्व होता है, तो वो चीज़ हमें समझ में आएगा। और दूसरा स्वतंत्र उड़ान मतलब स्वतंत्रता का, आज़ादी का क्या महत्व है। ठीक है। एक दिन लता ने घोंसला देखा। घोंसला उसके घर में था। घोंसला देख के वह बहुत खुश हुई। उसने पहली बार घोंसला देखा था। ठीक है, तो एक गर्ल है, एक लड़की है जिसका नाम लता है। उसने अपने घर में एक घोंसला देखा और उसने उससे पहले कभी भी घोंसला नहीं देखा, तो उसे बहुत जिज्ञासा हुई, उसे बहुत ही इंटरेस्ट उसमें आया कि ये क्या चीज़ है। उसने दीदी से पूछा, दीदी यह क्या है? तो उसने अपनी जो उसकी बड़ी सिस्टर है उसने उससे पूछा लता ने कि दीदी यह क्या चीज़ है? दीदी ने उसे बताया, यह चिड़िया का घर है, इसे घोंसला कहते हैं। तो उसकी दीदी ने लता को क्या बताया कि यह चिड़िया का घर है और इसको हम लोग घोंसला कहते हैं। ठीक है। लता, फिर लता अपनी दीदी से पूछ रही है, दीदी चिड़िया घोंसला क्यों बनाती है? तो वो उनसे फिर अब क्योंकि उसने पहली बार देखा था उसे, तो उसको उसके बारे में, बच्चों का हर चीज़ में कोई चीज़ नई चीज़ देखते हैं तो वो अपने क्वेश्चन पुट करते हैं, उनको उसके बारे में बहुत जिज्ञासा होने लगती है। तो लता को भी बहुत इंटरेस्ट आया कि चिड़िया ने ये घोंसला क्यों बना रखा है। तो उसने अपनी दीदी से पूछा, दीदी चिड़िया घोंसला क्यों बनाती है? दीदी ने जवाब दिया, चिड़िया अंडे देने के लिए घोंसला बनाती है। ठीक है, तो चिड़िया क्या क्यों घोंसला बनाती है? वो अंडे देने के लिए घोंसला बनाती है, फिर उसमें उसी में उसके बच्चे निकलते हैं, फिर उसको वो पालती है। लता, दीदी घोंसला कैसे बनता है? फिर लता ने नेक्स्ट क्वेश्चन पुट किया, पूछा कि ये घोंसला बनता कैसे है? तो दीदी ने बताया, घोंसला तिनकों से बनता है। चिड़िया अपनी चोंच में तिनके दबा कर लाती हैं, फिर वह तिनकों से घोंसला बनाती है। ठीक है, घोंसले में चिड़िया अंडे देती हैं। तो उसकी दीदी ने क्या बताया कि ये घोंसला कैसे बनता है कि चिड़िया बहुत मेहनत करती है, वो अपने एक एक तिनका बटोर करके खेत में चारों तरफ जा करके बटोर बटोर के एक एक तिनका लाके इकट्ठा करती है और फिर उसी को, उसी से वो अपना घोंसला बनाती है और फिर घोंसला बनाने के बाद उसी में वह अंडा देती है। लता, दीदी क्या इस घोंसले में चिड़िया के अंडे होंगे? मैं अंडे देखूंगी। तो अब उसने फिर सोचा कि हो सकता है चिड़िया जो उसने वो घोंसला देखा उसमें क्या पता चिड़िया के अंडे भी हों, मैं उसको देखूं। उसके बहुत इंटरेस्ट आने लगा वो। तो उसकी दीदी बोली, नहीं नहीं, घोंसले में मत झांकना, चिड़िया उड़कर भाग जाएगी। कुछ दिनों के बाद अंडों से चिड़ियों के बच्चे निकलेंगे, तब तुम उन्हें देख लेना। तो उसने क्या बताया कि हो सकता है उसमें चिड़िया भी अभी बैठी हो और वो अगर तुम उसमें झांकोगी तो चिड़िया डर जाएगी और यहाँ से भाग के चली जाएगी। तो इसलिए तुम मत झांको, थोड़े दिन बाद अंडों में से बच्चे निकलेंगे छोटे छोटे, तब तुम उनको देख लेना। लता, दीदी क्या कौवे भी घोंसला बनाते हैं? अब फिर उसने अब उसको एक और क्वेश्चन उसने पुट किया, क्या पूछा कि जो कौवे होते हैं क्या वो भी घोंसला बनाते हैं? तो दीदी ने कहा नहीं, कौवे अपना घोंसला नहीं बनाता, वह पेड़ों पर रहता है। कि जो कौवा होता है वह घोंसला नहीं बनाता है, वो पेड़ पर रहता है। लता दीदी, मथुरा काका के घर पर एक तोता है, वह पिंजरे में रहता है, क्या पिंजरा उसका घर है? तो लता ने उसके कोई काका होंगे मथुरा काका, तो उनके यहाँ उसने क्या देखा था कि उनके यहाँ एक जो तोता है वो पिंजरे के अंदर रहता था। तो उसने अपनी दीदी से पूछा क्या वो पिंजरा ही उस तोते का घर है? दीदी बोली नहीं, पिंजरा तोते का घर नहीं है, तोता पेड़ पर रहता है, लोग उसे पालने के लिए पिंजरे में रखते हैं। तो दीदी ने क्या बताया कि तोता जो है वो पेड़ पे रहता है और ये उसका घर नहीं है, लोगों ने उसे पाल पालने के लिए उसको पिंजरे में कैद कर दिया है। लता, दीदी तोता तो पिंजरे से बाहर आना चाहता होगा। फिर दीदी उसको लगा लता को कि तोता तो जब उसमें कैद है तो उसको तो बाहर आना चाहता होगा, उड़ना चाहता होगा। तो दीदी बोली हाँ, वह पिंजरे के बाहर आना चाहता है, वह कभी पिंजरे में नहीं रहना चाहता। कोई पक्षी पिंजरे में नहीं रहना चाहता, पक्षियों को पिंजरे में नहीं रखना चाहिए। तो उसके दीदी ने क्या समझाया कि कोई भी पक्षी पिंजरे में नहीं रहना चाहता, एक छोटे से पिंजरे में उनकी आज़ादी छिन जाती है, वो उड़ना चाहते हैं, इधर उधर जाना आना चाहते हैं, ठीक है। और उनको क्या किया जाता है, एक छोटे से पिंजरे में बंद कर दिया जाता है। फिर धीरे धीरे उनके पंख वंख भी सब गड़बड़ हो जाते हैं, वो उड़ भी नहीं पाते हैं, ठीक है। तो उसकी दीदी ने समझाया कि नहीं नहीं, वो पिंजरे में नहीं रहना चाहता है, इससे वो उसकी आज़ादी छिन जाती है, ठीक है, और हमको पक्षियों को पिंजरे में बंद करके नहीं रह रखना चाहिए। लता कुछ सोचते हुए, दीदी मुर्गी भी अंडे देती है, मुर्गी अंडों को कहाँ रखती है, क्या वह भी घोंसला बनाती हैं? फिर उसका ध्यान मुर्गी की तरफ आया, उसने पूछा अपनी दीदी से क्या वह वह भी अंडा देती है और वह भी क्या घोंसला बनाती है? तो दीदी ने बोला नहीं, मुर्गी घोंसला नहीं बनाती, वह दड़बे में रहती है।
लता अपनी दीदी से बातें कर रही थी, तभी आंगन में गौरैया का झुंड आया। दोनों बहनें गौरैया को देखने लगी। गौरैयों का चहचहाना उन्हें अच्छा लग रहा था। ठीक है, तो वो लोग बातें कर ही रही थी, तब तक गौरैया जो छोटी छोटी चिड़िया होती है, जिसे हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं स्पैरो, उनका एक झुंड आया और वो लोग बहुत चहचहाती हैं चिड़िया। तो उनकी आवाज़ सुनने दोनों सिस्टर जो थी, लता और उसकी दीदी, वो बाहर चले गए और उनको बहुत अच्छा लग रहा था उसकी आवाज़, चिड़िया को चहचहाना। अब इसमें कठिन शब्द हैं घोंसला, तिनका, चोच, झांकना, पिंजरा, दड़बा और गौरैया। तो ये एक्सरसाइज करके आप कठिन वर्ड्स हेडिंग डाल के ये सारे वर्ड्स अपनी फेयर कॉपी में लिख लीजिएगा, स्पेलिंग लर्न कर लीजिएगा। फिर शब्दार्थ देखिए, तिनका, तिनका क्या होता है? वही घास फूस आदि जिससे अपना चिड़िया अपना घोंसला बनाती है। ठीक है। फिर दड़बा, मुर्गियों या पक्षियों को पालने के लिए लकड़ी और लोहे की जाली से बना घर। लोग मुर्गी या किसी और पक्षियों को पालने के लिए जो आदमी बनाते हैं तो उन्हीं को वही उसी को दड़बा कहते हैं। ठीक है। अब हम आते हैं प्रश्नमाला पे। तो पहले हैं आपके मौखिक प्रश्न, तो इसमें आपको ओरली बताना है। तो फर्स्ट है, लता क्या देखकर खुश हुई? तो लता क्या देख के खुश हुई थी? लता एक घोंसला देख करके खुश हुई थी। ठीक है। फिर नेक्स्ट प्रश्न है, क्या कौवे घोंसला बनाता है? तो इसमें हमने क्या पढ़ा है कि कौवे घोंसला नहीं बनाते, वो पेड़ पर ही रहते हैं। फिर थर्ड प्रश्न है, क्या पक्षी को पिंजरे में रखना अच्छी बात है? तो हमने क्या सीखा है इस चैप्टर से कि पक्षियों को कैद नहीं करना चाहिए, उससे उनकी आज़ादी छिन जाती है। ठीक है, वो भी उड़ना चाहते हैं, तो पक्षियों को कैद करके रखना यह अच्छी बात नहीं है। अब हम आते हैं लिखित प्रश्न पे, चिड़िया घोंसला क्यों बनाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा चिड़िया अंडे देने के लिए घोंसला बनाती है। फिर नेक्स्ट प्रश्न है, चिड़िया घोंसला कैसे बनाती है? तो चिड़िया तिनकों से घोंसला बनाती है, वो अपनी चोंच में ले लेकर तिनके लाती है और उसी से अपना घोंसला बनाती है। फिर थर्ड प्रश्न है, मुर्गी के घर को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, मुर्गी के, हमने क्या पढ़ा है, मुर्गी के घर को दड़बा कहते हैं। ठीक है। फिर आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, गा एक्सरसाइज पे सही उत्तर पर टिक का निशान लगाइए। चिड़िया के घर को क्या कहते हैं? तो उसका देखिए अभी हमने बोला ये दड़बा जो है, इस पे आप टिक लगा देंगे। फिर चिड़िया क्या खाती है? तो चिड़िया दाना, तिनका, अंडे, चिड़िया दाना खाती है, दाने पे टिक लगा देंगे। फिर तोता कहाँ रहता है? पिंजरे में, पेड़ पर या घोंसले में? तो तोता पेड़ पर रहता है। ठीक है।
फिर हम घा एक्सरसाइज पे आते हैं। पंक्तियों को मिलाकर वाक्य पूरा कीजिए। आपको पंक्तियों को ये फर्स्ट इससे मैच करना है, ठीक है। तो फर्स्ट है आपका एक दिन लता ने, तो उसका क्या हो जाएगा, एक दिन लता ने घोंसला देखा, ठीक है। एक दिन लता ने, यहाँ पे देखिए घोंसला देखा। फर्स्ट को आप इसे थर्ड से मैच करेंगे। फिर चिड़िया अपने चोच में क्या करती है, चिड़िया अपने चोच में ये देखिए तिनके दबा कर लाती है। तो सेकंड को आप किससे मैच कर देंगे, सेकंड वाला यहाँ आपका ये इससे मैच हो जाएगा फिफ्थ वाले से, ठीक है। फिर थर्ड है आपका घोंसले में चिड़िया, फिर इसका किससे मैच करेंगे, अंडे देती है, फोर्थ से मैच कर देंगे, घोंसले में चिड़िया अंडे देती है। फिर कोई पक्षी पिंजरे में, तो ये किससे मैच करेंगे, फर्स्ट वाले से, कोई पक्षी पिंजरे में नहीं रहना चाहता। फिर फिफ्थ देखिए, गौरैया का चहचहाना उन्हें अच्छा लग रहा था, यहाँ आप सेकंड वाले से मैच कर देंगे, ठीक है। अब हम आते हैं भाषा ज्ञान नेक्स्ट एक्सरसाइज पे। रिक्त स्थानों में का, की या के लिखकर वाक्य पूरा कीजिए। तो पहला देखिए फर्स्ट क्या है, तोते डैश पिंजरा, तो क्या हो जाएगा ये, तोते का पिंजरा, ठीक है। फिर सेकंड देखिए, सेकंड है आपका चिड़िया डैश चोच, तो उसमें क्या हो जाएगा, चिड़िया की चोच। फिर थर्ड है चिड़िया, चिड़ियों डैश अंडे, तो उसमें क्या आ जाएगा, चिड़ियों के अंडे, ठीक है। फिर फोर्थ है चिड़िया डैश घोंसला, तो इसमें क्या होगा, चिड़ियों, चिड़िया का घोंसला। फिर पक्षियों डैश घर, तो इसमें क्या आ जाएगा, Pakshiyon ke ghar. फिर मुर्गी डैश दड़बा, तो इसमें क्या आ जाएगा, मुर्गियों का दड़बा। अब फिर हम नेक्स्ट एक्सरसाइज पे आते हैं, वो है आपका पढ़िए समझिए और लिखिए। तो इसमें देखिए पहला आपका किया हुआ है अंडा, तो आ इस शब्द को क्या किया है, शब्द को अलग अलग करके मात्राएं और शब्द को अलग अलग करके लिख दिया गया है। तो आ प्लस फिर अंक की बिंदी, फिर ड प्लस आ की मात्रा, ठीक है। अब इसको आपको क्या करना है, अलग अलग करके लिखना है। तो फिर सेकंड वर्ड है आपका दड़बा, तो उस वो आप कैसे लिखेंगे, वो देखिए हमने यहाँ पे किया दा फिर डा फिर प्लस बा फिर प्लस आ की मात्रा। फिर तोता, तोता को कैसे करेंगे, ता प्लस फिर ओ की मात्रा फिर ता प्लस आ की मात्रा, तोता। फिर पिंजरा, पहले ई की मात्रा छोटी की, फिर पा फिर बिंदी, ठीक है, प्लस जा प्लस रा प्लस आ की मात्रा, पिंजरा।
अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज पे आते हैं, वो है आपका लिखित बोध। आपको कौन सा पक्षी अच्छा लगता है? आपको जो पक्षी अच्छा लगता है उस पर पांच वाक्य लिखिए। ठीक है, तो जो भी आपको पक्षी पसंद हो, जैसे किसी को गौरैया पसंद है, किसी को तोता पसंद है, किसी को कबूतर पसंद होता है, किसी को मोर पसंद होता है, तो आपको जो सा पक्षी जो आपको सबसे ज़्यादा प्रिय हो, सबसे ज़्यादा पसंद हो, उसी के बारे में आपको फाइव सेंटेंस लिखने हैं। तो हमने बेटा यहाँ पे तोते पे लिखा है। ठीक है, मेरा प्रिय पक्षी तोता है, यह हरे रंग का होता है, इसकी चोंच लाल रंग की होती है। तोता हमारी बोली की नकल करके बोलता है जो सुनने में बहुत अच्छा लगता है। तोता फल, बीज, दाना आदि खाता है। हमें तोता व अन्य पक्षियों को पिंजरे में नहीं रखना चाहिए। ठीक है, तो हमने तोते के ऊपर ये फोर फाइव लाइंस लिखी है। ठीक है, तो आप या तो इस पर तोते पे लिख दीजिएगा या फिर कोई आपका जो सबसे अच्छा फेवरेट आपका जो बर्ड होगी उसके ऊपर आप लिख दीजिए। जैसे मोर पे लिख सकते हैं कि मोर बहुत ही सुंदर होता है, उसके बहुत सुंदर पंख होते हैं, है ना, उसके सर पे एक ताज होता है, ठीक है, और वो हमारा राष्ट्रीय पक्षी भी है, तो उस पर भी आप लिख सकते हैं। गौरैया पे लिख सकते हैं, उसका चहचहाना बहुत पसंद है मुझे। ठीक है, तो इस तरीके जो भी आपको सही लगे वो उस पर आप लिखिएगा। ठीक है बेटा, उसके बाद आपका है रचनात्मक गतिविधि। इस कविता को लय के साथ सुनाइए। ठीक है, तो यहाँ पे एक छोटी सी कविता दी गई है, उसको आपको लय के साथ उसे लर्न करना है और उसको लय से के साथ सुनाना है, एक मतलब सॉन्ग के तरीके से। चीची चिड़िया, देखो चीची ची ची चिड़िया, एक एक तिनका लाती है, तिनके पर तिनका रख चीची अपना नीड़ बनाती है। चिड्डा उसका साथ निभाता, उसका पूरा हाथ बटाता, सुंदर सुदृढ़ सलोना सा घर, जिसे घोंसला कहते हैं हम सब। ठीक है, तो ये एक बहुत छोटी सी और बहुत अच्छी सी पोएम थी, इसको आपको लय में गाना है। ठीक है बेटा, तो ये एक्सरसाइज कर लीजिएगा, कठिन वर्ड्स की स्पेलिंग अच्छे से लर्न कर लीजिएगा, ये सब फेयर कॉपी में कर लीजिएगा। ओके बेटा, बाय, टेक केयर।